कि चलिए शुरू करते हैं आज हम लोग अंडेस्टेंडिंग इंडिया का फेपर जो कि कहां पे पूछा गया है तो यह अंडेस्टेंडिंडिया का जो फेपर है भारत में जितने भी इनिविश्टेटी सब के लिए सेम होते हैं पर बिसस रूप से यह एसके में दुमका में पूछा गया था ठीक है यार थोड़ा हाजमुला खा रहा हूं ना इसलिए बॉलने में जहाट और एक खा लेता हूं उसका बादिब बनता हूं चलिए अब फुरू करतां से यार देख़ी अड़ेश्टेंटिक इंडिया जापर धोस्तों जारकं के सभी इनिविश्टी या फिर भारत के सभी इंडिया सेम होता है आज हम वो बात करने वाले हैं एसके मियों दुमका में पूछा गया अंडरेस्टेंडिंग इंडिया सेकेंड सिर्टिंग का पेपर ठीक है आप किसी भी नुटिस पढ़ें आपके लिए हैल्पूल होगा ठीक है चलिए देख लेते हैं को इसके इस टाइप के कोश्चन आये थे और इसका आंसर क्या होने व आप दा ब्रिटिस एंडिया लेट टुद बिगेनिंग ऑफ विच मुमेंट बाइ महात्मा गांधी तो देखिए यहां पर हिंदी में हो जाएगा कि अंग्रेजों ने नमक कानून के विरोद में किस आंदोलन का महात्मा गांधी ने किया था तो अंग्रेजों के विरोद नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने एक आंदोलन चलाया था सभीने अवग्या आंदोलन जिसको डांडी यात्रा या नमक सत्याग्रा के नाम से भी जानते हैं ठेक है 1936 में चलाया था बस इसका राइट आंसर हो जागा सभीने अवग्या आंदोलन ठेक ह अगला है कि बिनायक दामोदर सावर कर सौत में बोलते हैं वीडी सावर कर और गनेश वासुदेव सावर कर ने 1904 में एक गठिप गुप्त संस्था बनाया था एक तरह से सिगरेट खुपिया एजंसी बनाया थी जिसका नाम क्या था? उनका नाम पुछा गया नौट कर लिजिएगा यार मैं लिखने में बड़ी दिक्कत होती है आगे देखते हैं से नंबर कोश्चिन इसमें पुछा गया है कि सुभास चंद्र बोस द्वारा गठित आजाद हिंद फोच की महिला रेजिमेंट जो था उनका नाम क्या रखा था यह नों टेक हैं इंगल सवास चंद्र बोस ने जो गठित किया था समीति महिला रेजिमेंट नाम रखा था रानी लचमी बाराई एंब हिंदूस्तान सॉशलिष्ट रिपबलिकन असूसियश्च की स्थापना किसंने की थी कि इंग्लिफ में हो जाएगा कि वेन वाजदा हिंदुस्तान सौसलिस्ट रिपॉब्लिकन असोसियेशन ए रिवोशनौलारी और्गनाईजेशन फाउन्डेड या फॉर्मेड ठेक है तो इसका फॉर्मेड किस ने किया था राइड अंसर हो जाएगा आपका किस ने किया था इसका फॉर्मेशन इसका फॉर्मेशन कब हो था सौरी लेट पुछा है तो डेट हो जाएगा आपको 1924 और किस ने किया था तो यह किया था राम परसाद बिसमिल और योगेश चंदर चाटर जी और राम परसाद बिसमिल के परसिद सायरी याद होगी आपको सायरी नहीं हम लोग बोल सकते हैं वो नारा बोल सकते हैं कि सर्फरोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोरे कितना बाजवे कातिल में है यह राम परसाद बिसमिल के परसिद फैमस लाइन है ठीक है उनके दोरा दी गई अगला है कि भारत में उननीस सो एक्यानबे में आर्थिक सुधार के समय विद्ध मंत्री कौन थे तो कौन थे हैं मौन मौन सिंग मौन रहो यार एकदम मौन हो जाओ चिप हो जाओ मौन मौन सिंग ठेक है याद हो गया मौन मौन सिंग आगे देखते हैं निती आयोग का पूरा नाम क्या है तो नुइती आयूग का पूरा नाम है National Institute for Transforming India हिंदी में बोलते हैं राइश टिय भारत परिवर्तन संस्थान पंचवर्शी हो जना के अस्थान पर आया था और इसकी अस्थापना कब भी थी तो एक जनवरी 2015 से यह लागू हुआ था अगला है question जी number इसमें पुछा गया है कि भारत के संविधान में वर्नित मौली का दिकार क्या नियाई संगत है बिलकुल नियाई संगत है जी तो हाँ नियाई संगत है इसका right answer हो जाएगा एच नंबर question देखते हैं इसमें पुछा गया है कि NEP New Education Policy 2020 के ताथ ABC संचिप्त रूप क्या है तो ABC का संचिप्त रूप क्या है right answer क्या हो जाएगा ABC का मतलब होता है academic bank of credit ठीक है academic bank of credit आप लोग लिख देजिएगा academic bank of credit ठीक bank of credit 문 cheers question a' कि भारत में जो है पहली बार we राश्टी आपातकाल कब लगा गया है तो national आपातकाल जो है राश्टी आपातकाल 40 चीन की बीच में यूद्ध छेड़ गया था ठेक है क्या बुलते हैं कि चिनी लोग जो है न हम लोगे के साथ गात कर दिया और भारत चिन यूद्ध हो गया ठेक है उस समय हमारे परधान मंत्री थे हैं पंडि जुआहर लाल नहरू अगला कोशन है कि भारत में 1949 में जारकन पार्टी का गठन क किन के द्वारा किया गया तो दोस्तों भारत में 1949 में जारकन पार्टी का गठन किन के द्वारा किया गया था राइट अंसर क्या हो जाएगा आपका जारकन पार्टी का गठन किया था जेपी ने समझ गया होंगे जय परकाश नारायन ने लोक नायक के नाम से जाने जाते थ इंग्रिज में कि explain the significance of non-coperation moment of गांधी जी टिक है गांधी जी का सहयोग आंदोलन non-coperation moment 1920 में चला था कि हमें अंग्री जी वस्तों का बाइसकार करना है कोई भी अंग्री जी सामान नहीं खरीदना है और अंग्री जी कपड़ों को भी चला देना है 1920 में चला था और 1922 तक अंतिम हुआ 20 में शुरूआ था 22 तक चला था अगला है भारती राश्टी आंदोलन में सुभाष चंद्र बोस की भूमिका का संचिप्त वैख्या करना है briefly explain the role of सुभाष चंद्र बोस in Indian national moment समझ रहे हैं सुभाष चंद्र बोस नेता जी हम सभी जानते हैं इन्होंने पहले civil service का exam दिया qualify भी किया ना कि top किया थे exam में साथ महेने की प्रेप्रेशन के साथ और जाके फिर नोकरी भी की बात में छोड़ भी दियें ठीक है अब 20 marks वाले question आते हैं यहां पर आपको किनी चारी प्रेशन का आंसर करना है 20 marks वाले question थे इसमें पहला question क्या था कि define liberalism sorry define liberalization explain the measures taken in India to liberalize her economy since 1991 ठीक है आगे देखते हैं यहां पर question है हिंदी में इसका कि उदारी करन को परिभासित के जिए भारत में जो है 1991 से अर्थवेस्था के उदारी करन के लिए किये गए उपायों की वैख्या करें तो दोस्तों मौन मौन सिंग की एक बहुत बड़ी देन क्या है कि भारत में उन्होंने जो है liberalization को लाया LPG को लाया liberalization क्या बोलते है LPG liberalization और globalization इसको क्या बोलते है या privatization sorry liberalization privatization and globalization LPG ठीक है LPG का मतलब वह भी होता है कि liquid petrolified gas उसका मैं LPG gas का बात नहीं कर रहा हूँ LPG यहाँ पर liberalization, privatization and globalization की मैं बात कर रहा हूँ ठीक है आगे देखते हैं five number question नहीं इसमें पुछा गया है कि भारत के सम्मिधान की परस्तावना में उद्रित प्रमुख मिल्यों की चर्चा कीजिए इंगलिस में कि explain the basic value as answered in the preamble of our constitution ठीक है तो भारत के सम्मिधान में परस्तावना कैसे लिखे गए है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपन, संप्रभूत, पंत निर्पेच, समाजवादी यह सा जो लिखा गया है न वही है प्रेंबल जिसको पंडित जवारल नहरू ने तय प्यार किया था और इसको भारत सम्मिधान की आत्मा भी कही जाती है केम मुंसी ने कहा था कि यह भारत सम्मिधान की आत्मा है ठीक है अगला है भारत के लोगतांत्र के ससक्त एयों जीवन्त बनाए रखने के लिए उनके नागरिकों की भूमिका को अस्पस्ट करें ठीक है messaged goals of new education policy 2020 टीक है आगे दिख लेते हैं नेक्स्ट कोशन तो कोश्चन नबर हमारा 8 है इसमें पुछा गया है कि वर्तमान परिपेक्स में भारत और पाकिस्तान के बीच पाक मतलब पाकिस्तान के बीच संबंद कैसे हैं वो बताने हैं इंग्लिस में है कि discuss the Indo-Park relation in the present parlance टीक है आगे देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चन है हमारा और अंतिम कोश्चन ने इसमें पुछा गया है कि जारखंड के आदिवासी समाज के समख्च जो उपस्तित मुख समश्या है उसको बताना है ठीक है discuss the main problem begin faced by the tribal population of जहारखंड तो मैंने ये सभी कोश्चन बता दिये थे और मतलब दो तिन कोश्चन चोड़के बादबागे सभी कोश्चन टो मेंच कर ही गए हैं और आपको का एक्जाम भी अच्छा गया चलिए आगे आपका एक्जाम होगा major paper, IRC paper और क्या बलते हैं health wellness योगा education का paper जितना भी है सब यहां पे मिल जाएगा semester one से लेकर ये फूरा गिजुशन तक complete कराया जाएगा इस channel के medium से in future अगर मतलब मैं time नहीं दे पाता हूं उतना तो कोई दूसरा आदमी को मैं trend करके यहां पे लगा दूंगा यार सिक हैं तो आप लोग जुड़ जा आपको दूसरे चैनल में मिल जाएगा जिसको हम लोग अपने मतलब खुद के नाम से साकर सागर साव के नाम से वहां पे आपको यह सबी अपडेट दिये जाते हैं वेकेंस रिल टेट ठीक है तो बस इस वीडियो में इतना ही काफी ज़्यादा सुक्रिया आप लोग को वी यहनत करना होगा टेक है थैंक यू बाए